इससे पहले आप उर्दू के तीन लेक्चर सुन चुके हैं उमीद है कि इसका काम तमाम बिच्चों ने मुकमल कर लिया होगा अब हम अपने चौथे लेक्चर की तरफ आते हैं आप अपनी किताब का सफ़ा नमबर 9 देखें सफ़ा नमबर 9 में आपका नया सफ़क शुरू हुआ है इत्तिफाक में बरकत है मुझे और फरहाना को कहानिया सुनने का बहुत शौक है हम दोनों बहन भाई, रोजाना, रात को खाना खाकर और इसकूल का काम करके दादी अम्मा से कहानिया सुनते हैं हमारी दादी अम्मा हमारे साथ ही रहती है हम सब उनकी बहुत इज़त करते हैं और उनका कहना मांते हैं वो भी हमको बहुत प्यार करती हैं और अच्छी-च्छी दिल्चस्प कहानिया सुनाती हैं ऐसे दिल्चस्प और उंदा कहानिया अगर तुम सुनो तो हमेशा याद रखो आओ इस वक्त मैं तुमको एक बहुत ही अच्छी कहानी सुनाओ जो कल दादी अम्मा ने हमको सुनाई थी कहते हैं कि किसी बस्ती में एक जमीदार रहा करता था इसके पास खुदा का दिया हुआ सब कुछ था एक हवेली नुमा बड़ा सा मकान बहुत सारी गाए भैसे और बैल एक बहुत बड़ा बाख और खेट जिसमें अच्छी फसले पैदा होती थी जमीदार बहुत नेक, महन्ती और इमानदार था इसके तीन लड़के थे बाख चितना नेक इंसान था तीनों लड़की इसके बरक्स थे और हर वक्त आपस में जगडते रहते थे जब जमीदार बहुत बूढ़ा हो गया तो एक दिन इसने तीनों लड़कों को अपने पास बुलाया और कहा कि तुम तीनों जाओ और एक एक डंडा लेकर आओ तीनों लड़के जड़ा सी देर में एक एक डंडा लेकर वापिस आ गए बूढ़े जमीदार ने एक रसी मंगवाई और डंडों को मजबूती से बांग कर बड़े लड़के से कहा तुम मेरे बहुत बहातुर बेटे हो जरा इस घटे को तोड़ना बड़े बेटे ने बहुत कोशिश की मगर वो घटे को न तोड़ सका बूढ़े जमीदार ने दूसरे बेटे की तरफ देखा और कहा तुमको अपनी ताकत पर बहुत नाज है क्या तुम इस घटे को तोड़ सकते हो दूसरा बेटा जो बहुत ताकतवर था इस ने पूरी ताकत से घटे को तोड़ने की कोशिश की लेकिन काम्याब ना हो सका अब बूढ़े बाप ने तीसरे बेटे की तरफ इशारा किया लेकिन वो भी इस घटे को तोड़ सका जब तीनों बेटे नाकाम होकर बैट गए तो बूढ़े बाप ने गटे की रसी खोल दी और एक-एक डंडा तीनों को देते हुए तोड़ने के लिए कहा तीनों लड़कों ने पलक जपकते ही डंडों के दो-दो टुपड़े कर दिये और खुशी से बाप की तरफ देखा बूढ़े बाप ने मुस्कुराते हुए कहा मेरे बच्चों तुम तीनों सेहतमन्द और ताकतवर हो मजबूती और ताकत के बावजुत तुम गटे को ना तोड़ सके जब ये टंडे अलग-अलग कर दिये गए तो तुमने चन्द ही लभों में इनको तोड़ दिया अगर तुम तीनों भी आपस में मिल जुलकर और इतिफाक से रहे तो तुमको कोई भी नुकसान नहीं पहुचा सकेगा क्यूंके इतिफाक और इतिहाद में बड़ी बरकत है ये कहकर बुढ़ा जमिदार खामोश हो गया और तीनों लड़के दिल ही दिल में महबत और इतिफाक से रहने का एहद करने लगे क्यूं भाई कहानी पसंद आई तुमको देखो कितनी अच्छी कहानी है हम दोनों बहन भाई भी मिल कर रहते हैं हम दोनों में भी बहुत इतिफाक है बच्चों इस सबक में एक कहानी है और इस कहानी में हमें इतिफाक से रहने के फायदे पता चलते हैं बच्चों इतिफाक का मतलब होता है मिल जुलकर एक साथ रहना और इस कहानी में एक जमिदार है बच्चो को इत्वाक से रहने की तल्कीन और बहुत अलग अंदाज में करता है वो एक तर्कीब के जरीए बताता है कि अगर मिल जुरकर ना रहे तो नुकसान उठाएंगे और अगर साथ रहे तो कोई इनको नुकसान ना पहुचा सकेगा बच्चो जमीदार का अपने बच्चो को नसीहत करने का तरीका बहुत अच्छा था जिससे इसके बच्चो को इत्वाक के फाइदे का पतल चल गया बच्चो आप भी इत्वाक से रहने की आदत अपनाएं ताकि आपको भी कोई नुकसान ना पहुचा सके अब मैं आपको इस चैप्टर का काम बताऊंगी पहला काम है आपका सवाल जवाब का आप अपनी कॉपी में जिस तरह करेंगे वो मैं अभी बता दूँगी पहले मैं पढ़कर सुनाऊंगी इत्वाक में बरकत है सवाल नमबर एक फरहाना और इसके भाई को किस चीज़ का शौब था जवाब फरहाना और इसके भाई को कहानिया सुनने का शौब था सवाल नमबर दो जमीदार के बेटे कैसे थे जवाब जमीदार के बेटे निकम में कामचोर और लड़ने जगणने वाले थे सवाल नम्बर तीन इत्तिफाक से रहने में क्या फाइदा है? जवाब इत्तिफाक से रहने में बरकत होती है सवाल नम्बर चार जमीदार ने अपने बेटों को नसिहत करने के लिए क्या समान मंगवाया? जवाब जमीदार ने अपने बेटों को नसिहत करने के लिए एक-एक टंडा और रसी मंगवाया? लिखने का तरीका बताऊंगे मैं आपको आप अपनी कॉपी में किस तरीके से लिखेंगे? सबसे पहले तारीख सबक का नाम एशर बलू सवाल लंबर एक मैंने आपको लिखकर दिखाया है देखे फरहाना और इसके भाई को किस चीज का शौब था? एक लाइन छोड़कर आप यह जवाब लिखेंगे फरहाना और इसके भाई को कहानिया सुनने का शौब था? आपको सवाल बहुती सवाल और जबाब यह पूरा काम अच्छी राइटिंग में लिखना है इस बेज दे दे कर इसी तरीकी से आपको मैंने चार सवाल पढ़के सुनाए थे इसका जबाब भी तो आप अपनी कॉपी में इस तरीकी से करेंगे आज आपका यह चौधा लेक्चर मुकमल हो गया है जो काम इस लेक्चर में दिया गया है वो लाजमी कॉपी में करना है शुक्रिया मुक्रिया